पीपल का पेड़, जी हाँ, आप पीपल के पेड़ से बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे। अगर आप हिंदू हैं तो आपको पता होगा कि सनातन धर्म में पीपल के वृक्ष की पूजा भी की जाती है। लेकिन सिर्फ इसका धार्मिक महत्व ही नहीं है, बल्कि इसका औषधीय महत्व भी है। जी हाँ, पीपल के पेड़ में बहुत सारे औषधीय गुण पाए जाते हैं जो कई रोगों को चुटकियों में ठीक कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको पीपल के पेड़ के फायदे, औषधीय फायदे के बारे में बताने वाली हूँ। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पीपल का पेड़ एक ऐसा अकेला पेड़ है जो दिन और रात दोनों समय हमें ऑक्सीजन देता है। हृदय रोग में फायदेमंद। पीपल के ताज़ा छः से सात पत्ते लेकर पीस कर 400 ग्राम पानी में डालकर 100 ग्राम रहने तक उबालें। ठंडा होने पर पिए, पर याद रखें जो बर्तन है वो स्टील या अल्युमिनियम का नहीं होना चाहिए, जिससे आपका हृदय ठीक होना शुरू हो जाएगा। अगर आप रोजाना पीपल के पत्तों पे भोजन करते हैं तो इससे आपका लीवर ठीक रहता है। दमा को ठीक करता है। अगर आप पीपल के सूखे पत्तों का पाउडर बनाकर गुड़ के साथ सुबह दोपहर शाम लेते हैं तो कितना भी पुराना दमा हो ठीक हो जाता है। पीपल के ताज़ा चार से पाँच पत्ते लेकर पीसकर पानी में मिलाकर पिए, एक या दो बार में ही पीलिया में आराम देना शुरू कर देता है। अगर आपको किसी भी तरह का नशा है, नशा से छुटकारा चाहते हैं तो पीपल की छाल को चीनी में मिलाकर दिन में पाँच से छः बार चूसें, कोई भी नशा हो छूट जाता है। आपको कितना भी डिप्रेशन हो, पीपल के पेड़ के नीचे जाकर रोज़ तीस मिनट बैठिए, आनंद आ जाएगा, सारा डिप्रेशन खत्म कर देता है। अगर आप पीपल के पत्तों का डंठल समेत काढ़ा पिएं तो फेफड़े, दिल, आमाशय और लीवर के सभी रोग ठीक हो जाते हैं। पीपल के पत्तों का काढ़ा बनाकर पिए, किडनी के रोग ठीक कर देता है व पथरी को तोड़कर बाहर कर देता है। शरीर में कहीं भी सूजन हो, दर्द हो, पीपल के पत्तों को गर्म करके बांध दें, तुरंत ठीक हो जाएगा। पीपल का फल और ताज़ा कोपले लेकर बराबर मात्रा में ले लीजिए और इसे पीस लीजिए। चीनी के साथ दिन में दो बार लें। बच्चों का तुतलाना तुरंत ठीक कर देता है और दिमाग बहुत तेज करता है। जिन बच्चों में हाइपर एक्टिविटी होती है, जो बच्चे दिन भर रात भर दौड़ते भागते हैं, सोते कम है, पीपल के पेड़ के नीचे बैठाइए, सब ठीक हो जाता है। कितना भी पुराना घुटने का दर्द हो, पीपल के नीचे बैठे, योग करें, तीस से पैंतालीस दिन में सब खत्म हो जाएगा। दोस्तों ये है पीपल के पेड़ के औषधीय फायदे। I hope ये जो वीडियो है आप लोग के लिए यूजफुल हो। यूजफुल हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, एंड पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगे घंटी बजा दो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।